मैं हूँ आज शेकीन कुरेशी आप देख रहे हैं JPN7 News बात अब जगदी सरन हिंदू डिगरी कालेज की जिसकी प्रबंद समीती के हुए चुनाव में जैगोपाल महाश्वरी को अध्यक्ष सुमत कुमार जैन को सचीव नारायन दास अगरवाल को पाध्यक्ष लीला धर अरोला को निरविरोध उप मंत्री चुन लिया गया वहीं कारेकारणी के लिए 11 सदिस्यों का भी निरविरोध चुनाव संपन हुआ जैएस हिंदू डिगरी कालेज का तरिवाक्षिक चुनाव शांती पूर्वक धंग से संपन हुआ टीम्यू की कुलाधी पती सुरेश जैन ने सभी नवनिरवाचित पताधिकारियों को शपत भी दिलाई जैएस डिगरी कालेज के नवनिरवाचित पताधिकारियों का मालियार पन कर अध्यक्ष जेगोपाल महेशवरी द्वारा स्वागत भी क्या गया वही नम नर्वाचित अध्यक्ष जे गुपल महेश्वरी सचिस सुमत कुमार जैन उपाध्यक्ष नरायन दास अगरवाल उपुमंतरी लीलधर अरोला ने कहा कि वह कालेज के विकास के लिए सब को साथ लेकर कार्य करेंगे नम नर्वाचित पताधिकारियों ने पराचारे जीपी गुपता की कारियों की सराहना भी की सिधार्थ पिंटू जैन, योगेश कुमार जैन, पराचारे जीपी गुपता, बिरिज नरायन अगरवाल, सुरिंद्र सर्राफ आदी ने नम नर्वाचित पताधिकारियों को शुब कामनाय बधाई देते हुए उनके कालेज हित्मे कार्रे करने की उम्मीद जताई चुनाव में कालेज प्रवन समीती के महिला पुरुष सदस्य भारिज संख्या में मौजूद थे, जिनकी उपस्तिति में चुनाव संपन हुए नई कमेटी का जो चैन हुआ है वो विध्याले का मार्ग उन्नती की तरफ ले जाएगा ऐसी हम आशा और अपेक्षा करते हैं जैगोपाल जी एजूकेटेड बहुत सज्जन व्यक्ति हैं उनके साथ मंत्री जी सुमत कुमार जी जैन उनके साथ उपाध्यक्ष नरायनदास जी लीलाधर जी अरोरा उपमंत्री श्री हरीश अरोरा वो भी M.A.L.L.V हैं जो इस संस्था के कोशा ध्यक्ष चुने गए ह बाकी शेश सदस बेल क्वालिफाइड जो इस टीम के अग्रसर करेंगे और उनकी की तरफ इस विद्याले को ले जाएंगे ऐसी आशा और अपेक्षा हम इस टीम से करते हैं सभी सहयोगियों का इतना बड़ा जो सहयोग रहा है इस आशा के साथ निर्वरूत चुनाब आशा करते हैं इस विश्व विश्व विद्याले बने जगदीश सरन हिंदू विश्व विद्याले जो भारत में गूंजेगा यह हमारी आशा और अपेक्षा है सवर पर्थम अपने जेश हिंदू स्थनात को तरवेया महा विद्याले के निर्वरूत वे इस चुनाओं में अपने अध्यक्ष श्री जैगोपाल जी महाईश्री को बधाई देता हूं और यह आशा करता हूं कि आप उत्रोत तर ब्रद्दी की ओर कालिज को ले जाएंग मैं अपने निर्वर्तमान अध्यक्ष महदे श्री विजय शंकर जी सर्लाफ जी और हमारे वरिष्ट सदस श्री ग्रीश अगरवाल जी रमेश अगरवाल जी खरीश अरोला जी दिलासर अरोला जी सभी और अन्य बहुत वरिष्ट सदस हैं इन सभी का बहुत हिर्दय से धन परिशानिये खड़ी करता है हमारा प्रियास होगा कि सभी के सहयोग से हम इस कॉलिज में लौ कॉलिज खोल पाएं इसके अत्रिक इसकिल डेवलेप्मेंट का जैसे की वर्तमान केन सरकार की डीती है एक अच्छा सेंटर अफ एक्सिलेंस बना पाएं एवम कॉलिज के अकड़मिक एट्मॉस्फियर को इंप्रूब कर सकें जिससे की चात्रों के पठन पाठन अच्छे ढंक से हो जिससे उनमें घ्यान की सही म आधिक अधिक च्रेयन संबभ हो सके इस समय हमारे सभी वरिश्र साहतियों के सहियों की आवश्यक्ता होगी और मुझे विश्वास है जैसा सहियों की सभी ने हमारी इस टीम के लिए आज पिदरशित किया है बहश्य में हमें मिलता रहेगा बहुत दिनों बात यह पहला और पदादिकारियों का चुनाव हुआ, सभी लोगों ने मनोयोग से सभी कर्मचारियों ने, सभी सिक्षणेतर कर्मचारियों ने और सिक्षकों ने बड़े मनोयोग से इसमें भाग लिया और इस चुनाव को संपन कराने में सहयोग दिया